नमस्कार दोस्तों आप देख रहा है नॉलेज बाज राज कवडियों में हम यहां डिसकस करेंगे डेटा इंटर्प्रेटेशन को जो की रेलवे एंटी पीसी और रेलवे ग्रूप डी के एक्जाम के लिए बहुत जादा उपी होगी है और यहां पे जो हमारे पास है इस टॉपिक को आपकी आसानी से बना सकते है और इस टॉपिक की कोशन ज्यादे तरह आप जेखेंगे कि अंत में आपको देखने को मिलने वाला है ठीक है तो यह टॉपिक बहुत ही ज़ादा इंप्रेटन तो इस वीडियो का आँद तका बने रहिएगा अगर वीडियो अ concept को समझते हैं तो वेसे concept से पहले आपको यह समझेना होगा कि होता क्या है कि आपको डेटा है वो किसी फॉर्म में दिया होगा या तो आपको टेबुलर फॉर्म में दिया होगा या फिर आपको पाइचार्ट के फॉर्म में दिया होगा या बार ग्राफ के फॉर्म में दिया मतलब ग्राफ के फॉर्म में आपको किसी भी फॉर्म में आपको डेटा दिया गया होगा उनको क्या करना होता है समझना होता है एनलाइज करना होता है उसके बाद आपको उसके अधारते उस पर अधारते को सॉल्व करना पड़ता है ठीक है अब देखेगा डी आई के परकार कितने होते है तो टी आई के जो मेन होते है जो मुख्यता होते है वो चार परकार होते है पहला होता है पहला जो परकार है देखेगा लिखा हुआ है सामने टेबुलर ठीक है ज्यादा तर एक जाम में कोस्तन आपका टेबुलर पर आता है ठीक है टेबुलर पर आता है नंबर नमबर टू में देखेगा बार ग्राफ लिखा हुआ है तो बार ग्राफ टिक है नमबर टू में बार ग्राफ आ जाएगा उसके बाद नमबर त्री में देखेगा नमबर त्री में लिखा हुआ है पाई चार्ट टिक है ये भी एक परकार होता है पाई चार्ट हो गया और नम क्या चीज है ठीक है अब सबसे पहले हम अगर टेबुलर के बारे में बात करें तो टेबुलर में डेटा इस तरह से आपको दिया होगा डेटा मालीजे इस पॉम में दिया होगा मालीजे की यहां दिन का नाम लिखा है मंडे लिखा हुआ है यहां मालीजे की वैडनेस टे लि भीस दिखते रहे तो यह क्या होगा देटा आपका टेबलर फॉर्म में दिया होगा तो इसी को हम आप लोगों को नहीं दिख रहा ओगा यहां को समझ में आगी होगा आगे भी हम कोसं भी दिखेंगे तो इस चीज़कों मैं पहले हटा जाता हुँ ठीक है मैं बताते हूँ यहां पे जंगा नफे क्या होता है यहां पे हो सकता है कि 50 लिखा होगा यहां पे 200 लिखा होगा है एसे करें हर एक बार का ठीक है इसको ए acceso बार और यहां पर क्या हो जागा पाईचार्ट में ठीक है इस चीज़ को आप बोलते हैं तो यह ना एंगल फ्ट्रेटर तो पूरा इंगल कितना होता है तो आपको कभी कभी कोसर में दिया जा सकता है कि इससे ठीटा का value निकाले, मतलब angle of center निकाले, तो यह होता है pie chart, ठीक है, pie chart का भी example भी हम लोग देखने वाले हैं, आगे देखते हैं, आगे अगे अगर देखे line graph कैसा होता है, तो line graph कुछ है, इस तरह से देखने को मिलेगा, ऐसे ऐसे line बना होगा, ठीक है, कुछ-कुछ अल है, और माली यह pie chart है, इन दोनों पर आधारित एक question दिया होगा, कुछ question का group दिया होगा, जिनको आपको क्या करना होगा, solve करना होगा, ठीक है, अब आगे देखते हैं, हम लोग तो यह basic concept, आप लोग समझ गया होगे, कि basic concept क्या है, यहाँ पे, अब हम लोग यहाँ बात करत है, question के बार में, और पहले question को देखते हैं, कि पहला question आप लोग किस तरह से बनाने वाले है, यहाँ पे exam में, ठीक है, और किस परकार के question पुछे जाएंगे, अब दोस्तों हम पहले question को देखते है, type 1, type 1 में पहला question आप देख सकते है, type 1 का पहला question किसी पे, pie chart पे, मैंने पहला mobile company देखेगा, EBC, XYZ, PQR, DEF और LMN, ठीक है, यहाँ पांस mobile company है, अलग-अलग परती सत है, मतलब share है, अलग-अलग से मतलब परती सत में mobile बेशते हैं, ठीक है, यहाँ यहाँ पे टूटल जो mobile phone निर्मित होते हैं, बारा लाग चालिस अजार तो, XYZ दोरा कितने mobile phone नि ठीक है, बारा लाग चालिस अजार लिखा है, अब XYZ का दिखा है, पुछा गया है, तो XYZ का कितना परती सत है, तो XYZ का कितना परती सत है, बारा परती सत है, तो सबसे पहले 2-0 से 2-0 काटे, अब यहाँ पे आपको पिन भी नहीं उठाना परता है, ऐसे ही आप बना सकते तो आपको देखना है कि 144 के आसपास कौन सा एंसर है आपका 144 के आसपास यहां भी आप आप 40,000 होगा ना एक嘛 48,800 यह एंसर आएगा ठीक है multiply आप चाहें तो मन में कर सकते हैं और अगली question के तरफ हम जलते हैं तो आप से पूछा गया ध्यान से देखेगा यहां पर टिकेट टाइप 1 कोस्तर नमबर 2 में आप से पूछा गया यहां पर कि निम्न पाई चार्टे आरे खी कंपनी इस पूछा गया है कि द्वारा कितना राजस फे प्राप्त किया गया तो सेम पहले कुछन जैसा है कि वह आपको कितना लिखना 36,82 तो यहाँ पे 36,82 हजार अब चाहे तो 2,0 जो 82,000 का 2,0 है वो पहले से काट सकते है क्योंकि किरिकेट किट विटना है 30% तो नीचे जो 100% का वो तो कटेगा और यहां 3,2,6 होगा अब जहां 1,2,6 होगा वही आपका एंसर होगा तो 6,2 जगह है A और B दोनों जगह है ठीक है बट 3,9 होता है तो जो एंसर आएगा 9 से ज़्यादा आएगा तो पहला ओपसन देखिएगा 11,4,600 ठीक है यह पहला एंसर हो जाएगा 11,4,600 यह पहला एंसर हो जाएगा तो देख सकते हैं कितना आसान कोस्टन है और यह जो भी कोसर हम देख रहे हैं सब प्रिवी सीयर कोसर ने देख सकते हैं कि रिएलीवे ग्रूप दी तईज-धस 2018 में को देखते हैं को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब सब्सक्राइब को निकाल ना तो यहां तो संबंधिस सेक्टर कौन आपको निकालना तो यहां तो सिंपल सा है कि टूटल जो कौन होता है वो 360 होता है एक सरकल का और यहां पर क्या कर देना 30 परसेंट निकाल देना है उसका 30 परसेंट अगर हम निकालेंगे तो 10 से 10 कटेगा यहां पर कितना हो जागा 108 है डिगरी हो जागा ठीक है एक फॉर्मूला मैं आपको बताता हो यह भी आप देख सकते हैं आर पी अपे में पूछा गए एक फॉर्मूला है एक से माली जे कोई फिटा निकालना है तो वैल्यू आप कंपोनेंट है अपवान में टोटल वैल्यू इंटू में 360 यह आप याद रखिएगा ठीक है यह कहां काम आएगा उसको भी मैं बताऊंगा आपको माली जे की एक पाई चार्ट है ठीक है यहाँ पे कुछ एंगल दिया हुआ है कंपोन यही चीज मैं बताना चाहता हूं तो यह फॉर्मुला आप याद रखिएगा काम आ सकते आपके एक्जाम में क्योंकि एक्जाम में इस तरह के कोशन पूछे जाते हैं इन पर आखारे चलिए आगे दिखेंगे अगली को सिन को सिन नंबर हम लोग देखेंगे यहाँ पे को पाइनों के बारे में पुछा गया तो थब प्राप्त सूचनाओं को निमन पाइचाट के दवारह दरस आया गया तो दी गए सूचनाओं के अधार पर ज्याद करेंकि कि जाते Yiंत थे कि आपको मताना कितने को उट्कांपोंने पृ 그inal कि आते हैं इंटो में 360 ठीक है यह दिया हुआ है अब ठीटा का मान देखिए तो कार वाला कितना है 150 टिग्री 150 वहाँ पुट कर दीजिए वैल्यू अब कंपोनेंट आपको पता नहीं है बर्ट टोटल मान कितना है बारा सो चात्र है यहां पर तो बारा सो मैंने लिख दिया अब गुना कि विद्यार्थी आते हैं अब कितने हो जाएगा 500 हो जाएगा तो दीख सकते हैं कितना आसान को सने और कितने आसानी से हम लग सौल कर रहे हैं सभी सबस्तुम को ट्याइस निया अब आगे विद्धा को देखेंगा आप नमबर 5 अभी परण वन ही में चेज़र रहे है ठी है टाइप वन में देख रहे हैं और सभी की सभी क्या है प्रीविस एर कुछ ने यह एंटी पीसी 2016 में पूछा गया था कुछ नमर पांस को ध्यान से देखेगा पांस में पूछा गया है कि राज्य का छित्रफल क्या होगा यदि कुल छित्रफल एक एक सट हजार साथ सो है ठीक है तो राज्य का छित्रफल निकालना है तो बहुत असान कोशन है एक सट हजार निकालने के लिए बोले जाएगा तो PTS के टूटल निकालके हम लोग क्या करेंगे तीन से भागा दे देंगे बट यहां गुना कीजे तो यहां गुना कीजेगा आपका एंसर आ जाएगा तो अंति में 4 आना चाहिए और 4 किसके पास है C और D दोने के पास 4 है और B के पास भी अप्सन नबर C होगा तो मैं क्या करूंगा अप्सन नबर C लगा दूंगा मल्टिप्लाइ करके यही आएगा 13,574 आजागा ठीक है 13,574 स्क्वार किलो मीटर तो देख सकते कितना आसान कोशन है और कितने आसानी से हम लोग ने सभी कोशन को सॉल्म किया चलिए आगे देख 2016-2017 के बीच में CO2 के सर्जर में कितने परतिशत की व्रिधी होगी यह आप से पुछा गया है कि कारबन डायोक्साइड के में कितने परतिशत की व्रिधी होगी तो यहाँ ध्यान से देखेगा इस क्रूशन को कैसे बनाएंगे क्योंकि यहाँ टाइप चेंज हो रहा है अभ हमारे पास अगला टाइप है वो टेबुलर डीय अगला टाइप कैसा है तो यहाँ पर होगी when to तो टेबूलर ल टेबूलर दियर तो तो दीके वह यह कुशन 2015 में सीयोटू का सर्जन दिया हुआ है घरों में सर्जन कितना हुआ ठीक है यह मिलियन मैट्रिक टर्न में दिया हुआ ठीक है तो इस क्वेशन को हम बनाएंगे कैसे यहां पर 2016 से 2017 की बीच में CO2 को सरजन में कितने परतिसत की व्रिधी आप देखे 16 में कितना है 210 2016 में कितना दिया हूए 210 2017 में कितना दिया हूए 156 अब हमें देखेंगे डिफिरेंज कितना आ गया चालिस का गया कब से निकालना है दो जास उल्ला को बेस मान के निकाल लिए ठीक ऑप अगा परतिससत तरह निकाले जाता है कोई न कोई यह बेस होगा जहार से इंक्रीज हूआ उसको हम बेस मानेंगे तो बेस इमाउंट हम लोगा दो जाए सो लाव वाला है बस इसका 40% निकाल दीजिए आपका इंसर आ जाएगा 400 बटे में 11 अब 400 बटे में 11 को सॉल्व कीजिए 36 पॉइंट में 36 पर 30 आ जाएगा ठीक है तो देख सकते कितना आसान को सना और कितने आसान जिसे हम लोग सभी को को सॉल्व कर पारे यहां पर ठीक है अगला पूसर दीखेंगा नमबर पर खेंगा यहां पर यहां पहले दिखेंगा किसी कंपनी के विभिने मदों पर वैय को यहां दर्स आया गया है सभी जो खर्च होते हैं यह मतलब कर्च होता है 500泰ोपय दिया हुए चरद बेतरन जी चरी आरिकितना जा उसके बाद दूसरे वरस का तीसरे वरस का वर्स़य का कुल खर्च का कितना परतीसति है वर्स1 का कुल खर्च देखेगा, मतलब कितना दिया गया, वर्स एक में, तो एर वन में देखेगा, एर वन का निकालेंगे, तो मैं एक निकालेंगे दिखा देता हूँ, 200, प्लस 200 है न, 200, प्लस में कितना है, 200, प्लस में 10, कितना दिया हुआ है, 10 दिया हुआ है, 200, प्लस में 10 है, ठी इसको add कीजेगा तो 300 आजाएगा ठीक है एड करके दिख लिजेगा और इसी तरह तीसरे वर्स का सब को जोर के निकाल लिएगा तो यह आजाएगा 600 आजाएगा ठीक है तो यह clear आपको दिख रहा है कि 50% हो रहा है ना क्योंकि पुछा गया है कि वर्स एक का कुल खर्च है व कितने सानी स Państwo को solve किया यह आगे दिखेंगे क्विसलन मेरा से अब दोस्ता है करना आठ देखते हैं टाइप eight का शौर प्रक्राइब को ध्यान से समझेयैं बहुत ही अच्छा को सल निवले सार्णी में 5 राज्य में गरीबी रिखा तो था यह जैई हैं मिलां का परतिसेटे वित्रण साता है। अब देखिएगा M, N, O, P, Q में गरीबी रिखा से नीचे का परतिसेट क्या दिया हुआ है। जो लोग गरीबी रिखा से नीचे है। जो mail की संख्या है वो 1.7 million है तो राजे O में कुल जन संख्या आपको निकालना है ठीक है राजे O में क्या करना है कुल जन संख्या निकाल लिजे अब माल लिजे की total जन संख्या कितना है टोटल जन संख्या माल लिजे की X है ठीक है टोटल जन संख्या माल लिजे की X है और रेशियो कितना दिया है mail फिमेल का ये किसका दिया हुआ है अपर का दिया है मतलब गरीबी रेखा से उपर वाले दिया हुआ ठीक है अपर क्लास का माल लिजे 4 अनुपात में 3 mail 4 है तो female 3 ह यहां पर किजए गा तो 5.1 निकल जाएगा ठीक है 5.1 by 4 निकल जाएगा और इसको solve कीज़ेगा तो 1.275 निकल जाएगा ठीक है 1.275 क्या निकल जाएगा million निकल जाएगा ठीक है ये female का संख्या हो गया अगर अब हम लोग total संख्या निकालना चाहे total male plus female तो हम लोगों क्या करना होगा इस वाले संख्या को और इस वाले संख्या को add करना होगा ठीक है और इसको add करेंगे तो कितना जाएगा 2.975 आजाएगा कितना आजाएगा 2.975 यहीं आपका क्या हो जाएगा answer हो जाएगा तो कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं होगा अच्छे से आप लोगों समझे मा आ गया होगा question number 8 अब देखेगा अगला question question number 8 के बाद question number 9 देखेगा question number 9 भी असान question है 1, area 1, area 2, area 3, area 4 VK, MST, RD, SR SR और MST के प्रसंसकों की कुल संक्या में अंतर आपको निकालना है ठीक है? कुल संक्या में अंतर मतलब इसमें तो आपको simple समझ में आ रहा होगा कि SR को total add कीजे question number कौन सा हो जाएगा? 9 हो जाएगा question number 9 type 2 है SR total लिखा लिएगे तो SR कितना है? SR, SR, SR 1500 यहाँ दिखिएगा 1500 लिखा हुआ है फिर 4000 लिखा हुआ है सबको लिखिए, जोरी है लिखा लिए ठीक है 1500, 4000 3500 और 2500 3500 और 2500 जोडने के बाद हो जाएगा 11500 अब MST कितना है? MST हो जाएगा यहाँ पे MST 3000, 3000, 4000, 3100 तो यह तो 336 और 10 है और यह हो जाएगा 13100 ठीक है? अब आपको क्या करने के लिए बूल लगे है कुल जैन संक्या मतलब है इसमें अंतर निकालने के लिए बूल लगे है तो इसको इसमें से घटा देंगे तो यह हो जाएगा 1600 अब का सही अंसर आना चाहिए तो आपका सही अंसर क्या हो जाएगा आपका सही अंसर हो जाएगा क्योंकि अंतर पुछा गया है इन दोनों छेत्र का अंतर पुछा गया है ठीक है देख सकते हैं कितना असान कोस्ट्र पुछा गया है एंटी क्रिश्य का यह कोस्ट्र है ठीक है पंजाब, हर्याना, UP, MP, महराष्टरो और राइस्थान 2011-12-13 पंजाब में वर्ष 2011 की अपिक्षा 2013 में क्रिसी योग्य भूमी में वृधि का परतिसत निकाले तो क्रिसी योग्य भूमी के में परतिसत आपको निकालना है तो कैसे निकालेंगे हम लोग यह ध्यान दीजिएगा ठीक है दिखें कुस्तर नमबर 10 ठीक है आपको 2011 में पंजाब की अपिक्षा 2013 में क्रिसी योग्य भूमी में वृधि निकालना मतलब पंजाब का ही डेटा आपको चाहिए तो कितना था 2011 में पंजाब में देखा जाए तो 220 था और 2013 में कितना हो गया 264 अंतर कितना हो गया 44 टोटल यहां कितना हो जाएगा टोटल हो जाएगा यहां पे 220 हो जाएगा टोटल हो जाएगा 220 है गुना में 100 कर दीजिए यह 5 बार में कटेगा और ये कितना हो जागा 20 हो जागा मतलब सही answer कितना हो जागा 20 पर 30 हो जागा हम लोग का सही answer दीख सकते हैं कितने असाली से हमने समी question को बना लिया और बहुत ही असाली से आप solve कर सकते हैं चलिए आगे दीखेंगा अगले question 20% हमने बना लिया option number A होगा अगले question के तरफ चलते हैं और अगला question जो है वो type change हो गया type 3 होगा अब दोस्ता हम लोग question number 11 देखते हैं question number 11 में दिया गया है कि दिये गया चार्ट के दूसार किस वर्स में store B की विक्री 13 लाग से जादा हो जाती है तो 13 लाग से जादा किस वर्स हो जाती है यह आप से उचा गया है store B की विक्री 13 लाग से जादा हो जाती है अब दीखिएगा अगर हम लोग के इस question को बनाएंगे कैसे यहाँ पे तो सबसे पहले मुझे लिखना है type 3 bar graph ठीक है bar graph है अब वर्स एक में कितना है वर्स एक में 14 लाग है देखिएगा B का B कौन सा है B है बीच वाला तो वर्स एक में कितना है 14 लाग है वर्स दो में कितना है 12 लाग है वर्स तीन में कितना है 8 लाग है तो देख सकती है यह question में पेन कहां उठाना पर हैं को 13 लाग से ज़्यादा पूछा गया तो वर्ड से एक होगा एंसर तो आपसा नंबर शी आपका सही एंसर हो जाएगा तो देख स्लोट में 25 लोग को समय योजित कर सकता है उसके उपियों करताओं के लिए तीन अलग-अलग समय स्टॉल है और निम्न चार्ट एक सब्दा से एक सब्दा के और सते अगंतु को दर्शा रहा है वह कौन सा दिन है जब वे अधिक सदस्यों को समय योजित नहीं कर सकते हैं तो इस को सब्सक्राइब करना यहां यहां नमबर 12 अब लोगों को समय यूजित किया जा सकता है तो पूछा गया आप से क्या पूछा गया देखेगा और निम्न चार्ट एक सब्दा के और वे अधिक सदस्यों को समय यूजित नहीं कर पाएंगे कौन सा दिन ऐसा होगा जब वह अधिक सदस्यों 25 लाग से ज्यादा 25 लाग का जो कैपिसिटी जिस दिन पूरा हो जाएगा वही दिन होगा तो देखिएगा ऐसा कब हो रहा है ऐसा हो रहा है संडड़ें को क्यूंकि कि संडे में जो तीनों स्वाट है एबीसी मतलब वान टू थ्री तीनों की तीनों की आउजए रहे 25 लाग फूल हो जारे तो आपका एंसर क्या होगा देखे यह बना लेंगे संडे ठीक है अब ध्यान से देखिए संडे ओले स्लोट में क्या है डेटा आपका तीनों में तीनो तीनों की तीनों स्लॉट में 25 लाग से जादा है 25 लाग हो चुका है तो उसमें अब एक भी डेटा आ नहीं सकता है कि इस लाट फुल हो गया तीनों ठीक है तो यह कोशन बनाना नहीं है कि मल दीख के बना सकते हैं आगे दिखिएगा जितने भी कोशन में सब देखिए ग्रू द्वारा बीचे गया प्रसनल कंप्योटर की संख्या को प्रदेशित करता है ठीक है एक्स वाइजड की द्वारा प्रसनल कंप्योटर को जो बेचा गया है वो प्रदेशित करता है अब दीखिएगा 2004 से लिके 2014 का डेटा दिया हुए आप पूछा गये कंपनी XYZ है किस वर् बेचा, 2012 में 50 बेचा, यहां मैं लिख देता हूँ, 12 इन्होंने बेचा 50, ठीक है, 14 में दीखेगा, 14 में कितना बेचा, 80, यह जदा हो गया, उसके बाद हम लोग से पुछा गया, 2005 में दीखेगा, तो 2005 में 15 बेचा, तो 2005 में कितना बीचा 15 अब ये सबसे कम होगा मेरे हिसाफ से 2004 में उससे भी कम है 10 2004 में कितना है 10 तो आपका सही अंसर क्या हो जाएगा 2004 क्योंकि सबसे कम वाला पूछा तो ये भी कोशन आपके वल देख के बता सकते है ठीक है अपसा नमबर D इस कोशन का सही अंसर होने वाला है अगले कोशन दिखेंगे हम लोग अगले कोशन दिखिएगा को अब परहले फॉटिन इस कोशन को आपने हटा दिया अब देखिएगा कोसर नमर 14 में क्या पुछा गया यहां पर यदि वर्स 2001 में Samsung TV के उत्पादन का प्रतिशत वही था जो वर्स 2000 में था तो था 2001 में पी टाइप Samsung TV के उत्पादन की संख्या क्या रही होगी तो यह Samsung TV के उपर बार ग्राफ दिया हुआ ठीक है अब यहां पर पी क्यू आर एस्ट यू अलग अलग यह क्या दिया हुआ है कि टाइप दिया हुआ है अब बुला कि अब बुला गया आप से कि 2001 में Samsung TV का उत्पादन का प्रतिशत वही था जो कि 2000 में था 2001 और 2002 में दोनों में सेम था प्रतिशत प्रतिशत दिया हुआ है तो परतिशत देखेंगे पी का तो 30 परसेंट आ जाएगा ठीक है और हम लोगे पास यहां टूटल डेटा दिया हुआ है टूटल डेटा है टूटल डेटा दिया हुआ नीचे देखेंगा टूटल नंबर ऑफ टीवी क्लोड्यूस ठीक है कितना है चाड़ लाग चालिस अजार और पहले वाले में देखेंगा 2000 में तो हम लोग क्या करेंगे चाड़ लाग चावालीस अजार का केवल तीस परसेंट निकाल लेंगा आपका एंसर आजाएगा ठीक है को समझना है चाड़ लाग चालिस अजार का 30 पर 30 यह एक सो बतीस होगा एक सो बतीस से 222 कट गया मतलब 132 पर 30 पर 30 आजाएगा जोकी आंसर में दिया है और बी आपका सही अनसर होगा तो देख सकते हैं कि कितना आसान को समझ लेंगे ना तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है तो हमने अभी तक बना लिया 14 को अब देखते हैं और दोस्तों चोटा से रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज लाइक करके चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके हमें सब्सक्राइब देखते हैं जो देखते हैं तरह नमें बार चाट निया भर में भारत की में मुंचवल 15 के रुछाल को दर्साता है tea मुच Bj Swbur LD के से इंडिया मुचríफ मंड इन्वेच्मेंट कितना होता है वह पता है थिक है अब देखेगा यदि देशो का मुच्वल फंड ब्रके जिसो में इसे उन्ना स्थान्टी के यद्पात की रूप में ठीक उतना यही था जितना पूरे विस्त्रे का कुल मुझवल पंड निवेश था यदि इन दोनों देशों से 1992 में मुझवल पंड निवेश दो मिलियन यूरो था तो 1997 में इन देशों से मुझवल पंड का निवेश की मातरा क्या होगा? ठीक है Waton बहुत लमबय और थूरा आपको लगता होगा क्या कुश्य मूल पूश्प दियाग्या कितना फूर लिए तो फाइब दिया हुआ है अनुपास साथ है और यहां पर 31.36 यह दिया हुआ है तो यह दिया हुआ है अब यह निकाल लीजिए तो यह कितना आ गया रिश्यों कीजएगा हकिजिए तो 25 बटे में फानसो अर्शनाट है ठीके थी मेंने साथा अब यहां पर 292 का माल लीजिए 997 का इतना एक्स माल लीजिए हुता है ना हम लोग एकस माल सकते हैं क्योंकि एकस दोनों के बीच में हैश्य आएगा आएगा तो हम लोगे युनी सो बान्वे का डिया हुआ है लीका कितना दिया वाला नोच दिया हुआ है तुछ के डिया वह ना वी यूरो फा तो यूरो था तो निस सो बानमे का है उपर वाला तो 280 x से इकल टू में 2 million जो भी है 2 million आ जाएगा अब ये x का value निकल जाएगा यहां से x का value आप लोग को पता है क्या निकलेगा मैं यहां लिखता हूं x is equal to में 2 बटे में 280 यह निकल जाएगा ठीक है x is equal to में 2 बटे में 250 निकल गया अब अब निकालना है क्या 1997 का mutual fund निकालना है तो 1997 का mutual fund यह माना है तो कितना हो जाएगा 1997 का 1568 है न सायद 1568 गुना में x का value दो बटे में 280 यहां पर solve कीजिए और कितना value आ जाएगा 11 के आसपास आ जाएगा 11.003 के आसपास आ जाएगा यही आपका क्या होने वाला है एंसर होने वाला तो देख सकती कितना इजी कोशन है और कितने इजी तरिके सामने इन सभी कोशन को solve किया चलिए आगे देखेगा आगे देखेगा अब टाइप चेंज होता है दोस्तों अभी तक हम लोग देख रहे पे यहां पर देख रहे थे अब लोग देखेंगे लाइन अब आपक देखेंगे लाइन ग्राफ और यह कि ठीक है टाइप चार लाइन ग्राव अब ध्यान से देखिएगा पहला कोशन में पूछा गया है टाइप चार में कि एक लाइवरेरी में में 10-20 सेक्षन है और लाइवरीरियन 20 दिन में किताव को बहुत मतलब क्लासी पाई बाठता है किस सेक्षन में सबसे कम कितावे हैं तो इसमें से किवल देखना चारू आप्षन में साथ में कितने सक्षन साथ में दिया हुआ यहां पर या सो माले सीर्ट साथ में एक सो September सो प्रफी से जैसे स्थ झांής बढ़नें़ जैसा मुझे दिखा सो हुआ है क्शन 5 वर में दिया हुआ है यहाँ पे 400 पांच टेक है सेक्षन आठ पहरें देखेगा सेक्षन आठ में दिया गया है 150 में कितना दिया हुआ है 150 तो यह भी इनसे तो ज़्यादा है प्रफिसार और फिर सेक्षन 9 में दिया कुछन हो जाएगा अभी तक हमने 16 को देख लिए अब कुछन नमबर 17 को देखिए गाइगा 17 अभी तक हमने कवर किया यहां पर तो कि नमबर 17 में आपसे क्या पूछा गया है कि नीचे दिये गए ग्राफ के अधार पर कौन से अनुभाग में 360 से अधिक किताबें बेची में दिखिए गा 360 से ऊपर तो चार सो किताब बीचा गया है और और दो सेक्सन में 3 और 5 तो आपसे नमबर सी में दिया गया थी और फाइव यहां पे यहां पर 3 और फाइव जो आनुभाग है डिपार्टमेंट है उसमें 360 से ज्यादा किताबें बेची गई है तो लाइन द मिक्स्राफ का zoom में दीख रहा है व Hare ik six तरह भी उचा जा सकता है एक लांनों अग्राफ हो सकता है यह बारंगा असकता मतलब दो ग्राफ को अगर मिला दे तो मिला देऊ Lewis सब्सक्राफ बनता है कि यहां पर ध्याव से दिखेगा क्या पूछा गया आप लोगो दिख रहा होगा नहीं दिख रहा होगा तो मैं बता दूंगा यहां पर पर कुशन को को सिस करता हूं कि थूरा सा जूम कर दूँ ताकि आपको और भी अच्छे तरीके से दिखेए और भी अच्छे तरीके से दिखने लगा आपको ठीक है देखेगा कुशन में दो पाइचार्ट दिया हुए वर्स 2001 में चात्रों की संख्या 1800 वर्स 2002 में चात्रों की संख्या 2200 और दवाई क्रिसी अलग-अलग डिपार्टमेंट है यहां पर और उनमें चात्रों को संख्या पताया गया है ठीक है अलग-अलग डिपार्टमेंट इंजिनियरिंग है क्रिसी है कला है वानीज है ठीक है अलग-अलग इस्टुडेंट है यहां पर उसके बाद दिखेंगा बर्स 2001 और 2002 में प्रिसी में जो चात्रों पढ़ते हैं उनकी संख्या यह बीच में क्या निकाल 21 2002 में क्रिसी में निकालना है तो देखेंगा क्रिसी वाला कितना क्रिसी का दिनकालना क्रिसी में लाइगकेगार तो निकाल यह र indispensable क्रिसी 5000 तो किसी चाय से दो बार में यह ग्यारा बार में कटेगा तीन से छे बार में कट जाएगा अब यहां पे तीन से छे बार में मतलब बारा अनुपात में ग्यारा आपका एंसर आ जाएगा और यह आपको नहीं दिख रहा होगा तो मैं यहां नीचे लिखता हूँ आपका एंसर होगा बारा उपवात में 11 तो देख सकते हैं कि इन सबी बना सकते हैं अगला वर्ष से 2002 में विग्यापन में जो चात्र नी कि उसक्षा परते चात्र है उनकी संख्या में कमी और व्रिधी का परतिसत क्या होगा 2000, एक से 2, अब एक में विज्यान में कितने है, तो वो तो निकालना परेगा हम लोगों, एक में है 24%, 1814, 24%, तो ये दोनों आपको निकालना होगा साइन्स वाल, ठीक है, मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ, ठीक है, कोसन नबर 19 साहिए, हम लोग का, यहाँ 2001, अलग-अलग से दोस्तों मैंने लिया है, ताकि आप लोग का बच्चे नहीं कुछ, हर टाइप का मैंने कोशन आप लोग का करवा दिया, ठीक है, अब 2001 में कितना है यहाँ पे, 2001 में निकालेंगे, तो 24% है, आप फे, 2001 का डेट पूरा आज वो स्टुडेंट है, वो 1800 है, 24% अफ अफ अफ बाइस तो, यह हो जाएगा, 550 हो जाएगा, ठीक है, 550, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, यह 550 आपको दिखनी रहा है, ठीक है, यहाँ सौल्ब कीजिगा तो 550 आएगा, अब पूछा गया है कि, यहाँ पे क्या पूछा गया है, यहाँ भी पूछा गया है कि, कितने पर 550 में से 432 को घटा दीजेगा तो increment हुआ यहां इसका मतलब ना increment हुआ या तो 21% होगा यह 27% होगा तो इसको निकाल लिए कितना हो जाएगा 118 होना चाहिए ठीक है और कहां से increment हुआ 432 से हुआ गुना में क्या कर दीजे 100 कर दीजे ठीक है यहां तक आप लोगों दिख रहा है यही आप लोगों को निकालना है required percent यही पर ठीक है 432 था और एक में 550 हो गया अब यहां परतिसत निकाल दीजे आपका अगला कोशन देखते हैं और अंतिम कोशन क्या पुछा गया अधियान से देखेगा कोशन नमर 20 यह अधिक है वर्स 2001 वानीजे और इंजिनियरिंग में जो छात्र है विलकर संख्या दोनों विभागों को वर्स 2002 में पढ़ रहे कुल विध्यार्थी को संख्या का कितना परतिसत है इन दोनों विभागों में 2002 का दोनों विभाग देखना है ठीक है कि देखें कि 2001 में पहले दिखा हुए कि 2001 में वानीजे और इंजिनियरिंग तो 2001 में कॉमर्स और इंजिनियरिंग के छात्र को देखेंगे तो 2001 देखेंगे कॉमर्स में कितने वानीजे में 25 है और इंजिनियरिंग में कितने हैं 15 है इंजीनियरिंग में कित rápido इंजीनियरिंग का है। कि अठारे चोगे 72 मतलब 720 हो जाएगा ठीक है यह आपका निकल गया आगे क्या पूछा गया यहाँ पे आगे पूछा गया कि इन दोनों विभागों में 2002 में पढ़ रहे हैं विद्धार्थियों के संग्या के कितना परतीसात है तो 2002 में कितना है 2002 वाला देखिए तो 30 हो गया 2200 दो जिरो से दो जिरो कट गया स्वाल कीजिए 960 अब यहां पर हम लोगे जगा तो नहीं है यहां पर लिग लेता हूं मैं यहां पर क्या करना है सिजा परतीसात निकालना है 720 अपॉन में 968 गुना मैं 100 यह लगवख मुझे लगता है कि 80 के आसपास आएगा तो यहां पर दीखिएगा 80% बी ओप्सन होना चाहिए ठीक है 80 नहीं होगा 79 के आसपास आजाएगा तो यह मुझे लगता है कि 3 ओप्सन होगा ठीक है आप निकाल के देख लिजेगा जो कोशन पुछा कर रहा है वह मैंने आप लोग को बता दिया आप लोग कर ली जगा बहुत ज्यादा लेंदी कैल्कूलेशन आप लोग के एक जाम में नहीं पूछा जाएगा और यह जो आभी हम देख रहे तो टाइम फाइम मिक्स ग्राफ देख रहे ठीक है मिक्स ग्राफ है इस तरह से आ थीक है अब लोग को पता है तो Counties ब गुरूरम में बता दिया अफरे ह ciao हर एक हर एक टाई लिए दोस्तों जिट्ने भी डी सुर्ट देटरीकूर और टाइप बन सकते थे सभी को हमने इस वीडियो में cover कर लिया और जितने भी railway group D के लिए और NTPC के लिए और railway के जितने भी exam होते हैं उनके लिए यह common class है इसमें हम हर एक टाइप के question को solve करते है ठीक है न तो इसका जो class 28 class मैंने पहले करा दिया था यह 29 class होने वाला है 29 class हो चुका है ठीक है न तो आगे भी जितने भी math के topic आप बचे हुए उनको हम इस महिने में खत्म कर देंगे और उसके बाद हम reasoning को भी 10 तारिक से पहले खतम करतेंगे 10 जनवरी से पहले reasoning को खतम करतेंगे 10 से 15 जनवरी के पहले तो जो basic जो है न वो खतम हो जागा 15 जनवरी से पहले तो इसके लिए आपको क्या करना है कि हमारे channel को subscribe करना है और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को